नमस्कार किसान दोस्तों, मेरा नाम है अमरीक और आप सभी का हमारे YouTube channel ammysingh tech में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जो cotton यानी नरमे की एक ऐसी बीमारी के बारे में जिसको कि pink bollworm या फिर नरमे की गुलाबी सुंडी कहा जाता है, या इसकी पहचान कैसे कर सकते हैं और इसकी रोकथाम के लिए क्या क्या उपाय कर सकते हैं, हम सभी कुछ जानने वाले हैं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। आगे बढ़ने से पहले यदि किसान दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार की खेती किसान से जुड़ी जानकारी आप आगे भी जान पाएँ। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि यह गुलाबी सुंडी हमारे खेत में आती कैसे है और इसके जीवन चक्र को समझने की कोशिश भी करेंगे, जिसके कारण हम इसके जीवन चक्र को समझकर इसके रोकथाम के लिए भी उपाय कर पाएंगे। दोस्तों अगर गुलाबी सुंडी के जीवन चक्र की बात की जाए, जो पतंगा या फिर अडल्ट फीमेल होती है वो पौधे की ऊपरली नाजुक पत्तियों के ऊपर अपने अंडे देती है, जो अंडे ग्रुप के अंदर भी हो सकते हैं और सिंगल भी हो सकते हैं। इसके अंडे वाइट कलर यानी सफ़ेद कलर के होते हैं और कुछ समय बाद वह संतरी कलर के हो जाते हैं। और यह जो सुंडी है इसके जो अंडे हैं वो 4 से 5 दिन के अंदर जो इसमें से जिनको कि सुंडी छोटी छोटी सुंडियाँ निकलना स्टार्ट हो जाती हैं। और यह छोटी छोटी सुंडियाँ जो होती हैं जिनको कि लार्वा बोलते हैं, ये फ्लावर यानी फूलों के अंदर चली जाती हैं और कुछ एक छोटे छोटे टिंडों के अंदर चली जाती हैं। और ये टिंडों के अंदर रहना ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि ये जो टिंडों के अंदर बीज बन रहे होते हैं उन बीजों को खाना ये ज़्यादा पसंद करते हैं, और जिसके कारण की जो अंदर वाली रुई बन रही होती है वो रेशे ख़राब होना स्टार्ट हो जाते हैं। और यह जो सुंडी है ये बीजों को आपस में जोड़कर उसके अंदर सुस्त अवस्था में रहने लगती है, जिसके कारण जब टिंडा बड़ा हो जाता है तो वह खुल नहीं पाता। तो आप समझ चुके होंगे कि इसके लाइफ साइकिल यानी जीवन चक्र को कि यह हमारे खेत में कब आती है और कहाँ आती है। तो बात करते हैं कि अगर आपके खेत में इस pink bollworm या फिर गुलाबी सुंडी का अटैक हो जाता है तो उसको आप शुरुआती अवस्था में कैसे पहचान सकते हैं। जैसे कि आप दोस्तों वीडियो के अंदर देख सकते हैं कि इसका जो फूल है वह ऊपर से बंद हो चुका है। इसका जो मुख्य कारण है यह है कि जो इसके लार्वे हैं, जो pink bollworm या गुलाबी सुंडी के लार्वे हैं वो इसके अंदर चले गए हैं। मुंह की सहायता से उन्होंने रेशे बनाकर इस फूल को पूरी तरह से बंद कर लिया है। जब आप इस फूल को खोलकर देखेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि इसके अंदर के जो छोटी छोटी सुंडियां हैं वो इसके अंदर के पार्ट को, फूल के अंदर के पार्ट को खा रही हैं, जिसके कारण कि न्यू टिंडा यानी कि नए टिंडे नहीं बन रहा पा रहे। फसल के अंदर नए टिंडे न बनने के कारण इसकी पैदावार का नुकसान किसान को झेलना पड़ता है। इसी के साथ बात करते हैं दोस्तों इसकी रोकथाम के लिए हम क्या क्या उपाय कर सकते हैं। और वहीं पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना ने Gulabi sundi की रोकथाम के लिए कुछ एक ज़रूरी बातें जो आपको ध्यान में रखनी है और उसी के साथ साथ उन्होंने इसकी रोकथाम के लिए केमिकल जो भी रिकमेंड किया है वो हम अब इसके बारे में भी बात करेंगे। इसी के साथ दोस्तों जो बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जो आपको ध्यान में रखनी है, अगर आपकी cotton की जो क्रॉप है यानी नरमे की फसल है वो उसकी जो अवस्था है वो 30 से 32 दिन के बीच में है तो उस टाइम पे आपको किसी भी इंसेक्टिसाइड का यूज़ करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि पिछली बार हमारे खेत के अंदर gulabi sundi का अटैक आया था तो इस ड्यूरेशन के अंदर आपको कोई भी रिकमेंडेड जो इंसेक्टिसाइड है उसका यूज़ करना चाहिए। जो सेकंड दूसरी स्टेज है जिसके अंदर की हम इसका रोकथाम कर सकते हैं वह है 70 से 75 दिन के बीच की। जब आपकी फसल 70 से 75 दिन के बीच की होती है तो उस टाइम पे आप किसी भी रिकमेंडेड इंसेक्टिसाइड का यूज़ अपने खेत में कर सकते हैं, जिसके कारण अपने खेत में नुकसान होने से बचा सकते हैं। और कुछ बातें जो पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की PDF में बताई गई हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी है, उसमें पहली बात यह है कि नरमे की समय पर बिजाई की जानी चाहिए और दूसरी बात फसल की चुगाई है वो जल्दी से जल्दी उसका निपटारा कर देना चाहिए। फसल की चुगाई के बाद फसल के अंदर की जो लकड़ियां हैं उनको बाहर निकाल कर उनका अच्छी तरह से निपटारा करना चाहिए और मार्च के अंत तक ज़मीन को खाली कर देना चाहिए। और गर्मियों के दिनों में खेत की गहरी जुताई करने से भी इसकी रोकथाम की जा सकती है। और उसी के साथ यदि आपका जो खेत है वो तेल मिलों के नज़दीक है तो आप फेरोमोन ट्रैप का यूज़ कर सकते हैं अपने खेत के अंदर। आप प्रति हेक्टेयर एक फेरोमोन ट्रैप को इंस्टॉल कर सकते हैं। और इसी के साथ बात करते हैं दोस्तों कि पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा रासायनिक या फिर केमिकल कंट्रोल क्या क्या रिकमेंडेड किया गया है। रासायनिक या फिर केमिकल कंट्रोल की बात करें तो जब gulabi sundi का अटैक 5% या इससे ज़्यादा दिखाई दे तो आप
इनमें से किसी भी इंसेक्टिसाइड का यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं।
इनमें से किसी भी टेक्निकल का अपने खेत में यूज़ कर सकते हैं और अपने खेत को भारी नुकसान से बचा सकते हैं। और इसी के साथ इस वीडियो से रिलेटेड यदि आपके मन में कोई सवाल है, सुझाव है या फिर कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो आशा करता हूं किसान दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर यह वीडियो आप सभी को अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।